आज है 19 मार्च 2023 और अभी हम हैं गोर्धनपुरा में लेकराम यादोजी की इस जैवी खेक पर और ये पूरी खेती जो इतनी अच्छी फसल दिख रही है ये सारी फसल जो इतनी अच्छी दिख रही ना देखो पोर पर पोर इतनी अच्छी ये रेतेली जमीन पर है पूरी र से निकाला या ये देखो नीचे रेष टिरे दिखाऊ जारो थिखाऊ ये देखो हो यह पूरी रेटी मिटिभी अब मिटिगब अच्छा हो गया इसमें देखो ये सब जूरूट्स है ये सब सब रूच sa तो रेत के अंदर इतनी बढ़िया फसल और फसल कैसे दिखाओ पोर पर ये देखो ये पोर पर जो है एक दो तीन चार दाना एक दो तीन चार पांच दाना ये दाने पर दाना लगा हुआ है और एक सी फसले हैं सब तरफ इतना अच्छा इतनी अच्छी फसल ओभी रसायन मु तो से इसमें जैवी खेती हो रहा होगा टीसी बटी यहां पर लेने के बाद दो साल कंप्लेट हो जाएंगे तो जो है वह वो कंप्लीट हो चुका है पांच जार लिट्र तकरीबन अपना ये पांच अलिट निए करो एक सिंगल क्रोप में जो है च्यार बार अनुजल अनुजल अच्छा और इस फसल में क्या क्या डाले हैं इस फसल में बेसल डोज में अपने पिचेतर केजी जो अपना तीन बैग अपने गोर्दम खनीच एक किलो सुर्पाल दो किलो बस्मरसाइन और जो है नेनो मही राजा अच्छा अपना बेसल डोज में इसको डाल के अच्छे सीसको कटिंग करके इसकी और जो है अपना शीड को गंच इक साथ फसल गूट्टी पहले आनी के साथ फसल गूट्टी भी चली है अच्छा एक ब और कभी संभव एंसा आप कहा रहते हों आप कहा हो गोराकपूर से होती ही वहाँ इस इस यूँग फसल होती है बाली छोड़ाई से छोटी होती है बाली तो यह होता है TCBT का कमाल चलिए बहुत बढ़िया जोरदार बोलिये जैविक किसान जैविक जीवन सब्का कवल्यान चलिए भाई अभी हम 56 बोगवाटीगा देखने चलते हैं।